जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे से होंगे। यह है official website NCTE, National Council for Teacher Education, राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद की आधिकारिक वेबसाइट है ये। और यहाँ पे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट सूचना आई है जिसके बाद से यूट्यूब पे एक प्रकार की लहर आ गई। वो क्या है सूचना? सूचना ये है दोस्तों, clarification regarding eligibility for appearing in CTET। हर बच्चों की एक समस्या होती थी, क्या वो बीएड फर्स्ट ईयर में है या डीएलएड फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर में है, तो वो बच्चे टेट के लिए एलिजिबल हैं कि नहीं, क्या वो अपीयरिंग के अंतर्गत आते हैं कि नहीं। तो दोस्तों इसी मामले को लेके एनसीटीई ने क्लियरिफिकेशन दिया है कि क्या जो बच्चे बीएड फर्स्ट ईयर में है या फर्स्ट सेमेस्टर में है या डीएलएड फर्स्ट ईयर या फर्स्ट सेमेस्टर में है, तो क्या वह सीटेट के लिए एलिजिबल होंगे कि नहीं होंगे। इस बात के लिए क्लियरिफिकेशन दे दी है, सीटेट के लिए वो एलिजिबल होंगे कि नहीं। तो देखिए, विवाद यही था कि परसुइंग मतलब क्या होता है, परसुइंग के अंतर्गत कौन आता है। तो आधिकारिक वेबसाइट ने पहले परसुइंग को उसने डिफाइन किया है। As per the dictionary meaning the word pursuing means undergoing, मतलब अंडरगोइंग जो कोर्स कर रहे हैं, maybe first semester, second semester, third semester या fourth semester, means undergoing and और प्रोसीडिंग फर्दर। देयरफॉर, तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, the therefore a candidate who has been admitted in any of the TTC teacher training course and undergoing the teacher training course, यहाँ पे साफ तौर पे कहा गया है, अतः a candidate who has been admitted, a candidate जो कि एडमिशन ले चुका है, किसी भी टीचर ट्रेनिंग कोर्स में एडमिशन ले चुका है और वो उस टीचर ट्रेनिंग कोर्स में पढ़ रहा है, ट्रेनिंग कर रहा है, can be said to be pursuing such training, such teacher training course and she will be and, and shall be eligible to appear in TET examinations। तो बस यही मुख्य बात ये इस पूरे डॉक्यूमेंट्स की है कि परसुइंग का मतलब वो बच्चे जो या तो एडमिशन तुरंत ले चुके हैं या वो उसमें पढ़ाई कर रहे हैं, they would be come under the pursuing, वो भी परसुइंग कहे जाएंगे, and shall be eligible to appear in TET examination। कहने का मतलब है वह टीईटी एग्जाम के लिए एलिजिबल है। मुख्य बात है इसमें ये कि जो भी बच्चे, चाहे वो फर्स्ट सेमेस्टर हो, सेकेंड सेमेस्टर हो, फर्स्ट ईयर हो, सेकेंड ईयर हो, अगर वो एडमिशन ले चुके हैं so shall be eligible for TET examination, TET के लिए वो क्वालिफाइड हैं, टेट एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो दोस्तों यही मुख्य तौर पे बात है, हर जगह पे यही लिखा है। In the view, in the view, sorry, in the view of the above It is clarified that the fair regarding of clause 5 2 of NCTE guidelines, a person who has been admitted in TTC teacher training course and is pursuing, he she are eligible for appearing in TET examination if otherwise eligible as per the extant guidelines of the TT, वो जो पहले से चल रहा था। तो साफ तौर पे जिन बच्चों ने एडमिशन ले लिया है बीएड या डीएलएड में, दे आर एलिजिबल, वो ऑलरेडी क्या है, योग्य है टेट के एग्जामिनेशन के लिए। तो दोस्तों कुछ लोगों को लगता है कि यह एक गुड न्यूज़ है, कुछ लोगों को मानना है कि यह एक बैड न्यूज़ है। गुड न्यूज़ वाले ये कह रहे हैं कि अब सभी सभी बच्चे टेट के लिए क्वालिफाइड हैं, टेट देंगे, और बैड न्यूज़ वालों को लगता है कि अब कंपटीशन ज़्यादा हो जाएगा, काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन हो जाएगा। तो आपको क्या लगता है? आपको लगता है कि यह एक गुड न्यूज़ है या फिर आपको लगता है यह बैड न्यूज़ है? लेकिन हाँ, फैक्ट ये है कि इस बार टेट की कंपटीशन बहुत टफ होने वाली है, तो इसके लिए आपको ज़ोरदार प्रिपेयर करना पड़ेगा। तो उठिए, कमर कसिए और लग जाइए अपनी प्रिपरेशन में। मेरी तरफ से आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं दोस्तों आपके टेट एग्ज़ाम्स के लिए। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट में आप बता सकते हैं, और क्या लगता है आपको कि यह सच में आपके लिए गुड न्यूज़ है। बाकी चैनल से जुड़े रहिए, इसी प्रकार किसी भी अपडेट के लिए मैं आपको अपडेट कर दूंगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।